उनचालीसवां प्रतिरूप है अक्षरों के अंतिम चिन्ह पूर्ण। यदि लिखावट में अंतिम रेखाएँ एवं चिन्ह पूर्ण हैं और अधकटे नहीं हैं तो भेद व्यक्ति में किसी काम को पूरी तरह करने की शक्ति एवं वृत्ति प्रदर्शित करते हैं। यदि ये छोड़ दिए जाते हैं अथवा अपूर्ण एवं अस्पष्ट होते हैं तो लेखक धैर्यपूर्वक अपना काम पूरा नहीं कर सकता, वो अपना वचन भी पूरा नहीं कर सकता। उसमें उतावलापन तथा अविश्वसनीयता प्रतीत होती है। इसके लिए लिखावट एक संपूर्ण क्रिया है जो यदि अधूरी रह गई थी तो किसी तरह से भी काम पूरा नहीं हुआ, ऐसा मानना निश्चित होता है। अंतिम व चालीसवां प्रतिरूप है मानव स्वभाव। मानव स्वभाव एक गहन परिस्थिति है। इसमें अनेक तत्व होते हैं जो एक दूसरे से अनिवार्य रूप से संबंधित हैं तथा उलझे हुए भी हैं। जीवन के प्रारंभ से व्यक्ति के मानस पर जो अनेकानेक प्रभाव पड़ते हैं, वे उसके ऊपर अनिवार्य रूप से बने रहते हैं। जिस तरह एक डॉक्टर किसी भी बीमारी के निदान के लिए शरीर की अनेक अवस्थाओं का विश्लेषण करता है और अंत में उनके योग से ही किसी निष्कर्ष पर पहुँचता है, उसी प्रकार मनोवैज्ञानिक भी व्यक्तित्व को प्रकाशित करने के लिए अनेक लक्षणों का विश्लेषण करने के उपरांत ही किसी व्यक्ति के बारे में सही निष्कर्ष पर पहुँचता है। प्रत्येक व्यक्ति एक अनोखा उदाहरण होता है जिसमें उसके व्यक्तिगत लक्षणों का सम्मिश्रण होता है। इन लक्षणों को पहचानना, उनकी नाप तोल करना ही व्यक्तित्व के अंकन का लक्ष्य है। Hastlipi Vigyan के द्वारा लिखावट की रचना में अनेक लक्षण प्रकाशित होते हैं। एक व्यक्ति जैसे लिखावट लिखता है वैसे ही क्यों लिखता है, किसी अन्य प्रकार की लिखावट क्यों नहीं लिखता, इस प्रश्न के उत्तर में लिखने वाले व्यक्ति के व्यक्तित्व का वास्तविक चित्र मिलना चाहिए। यही हमारा प्रयास है। इसके लिए जो प्रयोग सिद्ध हो चुके हैं उनका ज्ञान उत्सुकता, मौलिक कल्पना तथा अभ्यास से किया जा सकता है। चरित्र के समान ही व्यक्ति के प्रधान निर्देशक एवं विश्वासयुक्त लक्षण भी लिखावट के अनेक तत्वों में ही पाए जाते हैं।